दोस्तों, काफ़ी सारे लोग मेरे को फ़ोन करके WhatsApp करके पूछते हैं कि सर कौन सा microphone अच्छा है, कौन सा amplifier अच्छा है, कौन सा स्पीकर अच्छा है, कौन सा केबल यूज़ करें, कनेक्टर यूज़ करें। तो मैंने सोचा कि आज आप लोगों के साथ बात किया जाए कि बहुत अच्छा ब्रांडेड जो कंपनी है और कंपनी का मॉडल नंबर जो है वो आप लोगों को बता दिया जाए। देखिए, मैं एक्चुअली आप लोग जानते हैं कि हम लोग ज़्यादा दिल्ली में माल नहीं बेचते हैं, सभी ब्रांडेड है, क्योंकि मेरा थियोरी ये है पैसा अगर लगाना है तो अच्छा जगह में लगाइए जो आपको कमा के देगा। तो चलिए इसी बारे में आज का वीडियो है। आज मैं कोई प्रोडक्ट नहीं दिखाऊंगा आप लोगों को। आप लोगों को इस तरह से आप सोचिए कि अगर मेरे पास कोई आए कि आपका ड्रीम जो setup है वो कैसा होना चाहिए, तो इसी बारे में आज का वीडियो है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या क्या आज का तारीख में है। नमस्कार, मैं हूं prasenjit mitra और आप लोग देख रहे हैं s.k.electronics का यूट्यूब चैनल और ये हमारा है गुवाहाटी का ब्रांच। तो जैसे मैंने इंट्रो में बताया, आज हम लोग बात करेंगे बेसिकली microphone का, amplifier का, mixer का और जो भी प्रोसेसर है। आज हम लोग स्पीकर के बारे में बात नहीं करेंगे क्योंकि स्पीकर के बारे में अगर हम लोग बताने जाएंगे तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो स्पीकर का एक अलग से वीडियो करेंगे जिसमें हम लोग डबल पंद्रह का बात करेंगे, डबल अठारह का बात करेंगे, सिंगल अठारह का बात करेंगे, एक्टिव स्पीकर का बात करेंगे और साथ में लाइन एरे का भी बात करेंगे। लेकिन उसके साथ क्या क्या और लगेगा उसके बारे में डिटेल में बात करते हैं। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं और पहले स्टार्ट करते हैं microphone से। जैसे आप लोग जानते हैं हमारा सिस्टम चालू होता है microphone से, ख़त्म होता है आउटपुट डिवाइस जो होता है स्पीकर है। तो स्पीकर के बारे में आज बात नहीं करेंगे, स्पीकर का पीछे का जितना भी सिस्टम है उसके बारे में बात करते हैं। तो चलिए पहले microphone देखते हैं। microphone मेरा सबसे जो पसंदीदा microphone है वो है sennheiser का E nine four five। उसके साथ आप एस एम फिफ्टी एट भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ई नाइन फोर फाइव का सबसे खासियत ये है कि ये इसका जो पोलर पैटर्न है ना वो बाहर का साउंड कैच नहीं करता एकदम, मतलब फीडबैक में आपको ज़्यादा तकलीफ नहीं होगा क्योंकि ये सुपर कार्डियोइड है। सुपर कार्डियोइड जो भी microphone होगा उसका लेकिन आ, बाहर का साउंड नहीं कैच करेगा, इसका मतलब ज़्यादा हिसिंग साउंड नहीं आएगा, क्लैरिटी आएगा, मतलब जहाँ से आप बोल रहे हो बस उसी को कैच करेगा वो। तो इसीलिए मेरा ई नाइन फोर फाइव जो है sennheiser का मेरा बेस्ट चॉइस है। सेकंड मेरा जो बेस्ट चॉइस है वो है श्योर का S M fifty eight. S M fifty eight बहुत जाना माना microphone है, काफ़ी दिनों से है, काफ़ी दिन नहीं काफ़ी सालों से है और प्रूवन microphone है, वन ऑफ द बेस्ट. तो ये दो microphone मेरा वोकल के लिए था। अभी बात कर लेते हैं कि लेदर के लिए आप लोग कौन सा microphone यूज़ करेंगे। तो अगेन हम लोग sennheiser में चलेंगे। लेदर में हम लोग ई नाइन ज़ीरो टू है sennheiser का नंबर। ये सबसे बढ़िया microphone है क्योंकि इसको मैंने इस्तेमाल कर चुका है। दाम थोड़ा ज़्यादा है लेकिन भाई वही थ्योरी है, पैसा अच्छा जगह में लगाओ, कमा के देगा दस साल बारह साल तक, और आपका इज्जत भी बढ़ेगा। और सेकंड जो है श्योर कंपनी का पी जी फिफ्टी टू है, एस एम फिफ्टी सेवन है, ये दो microphone बहुत बढ़िया है। सेकंड हम लोग देखते हैं कि हम लोग ड्रम किट क्या यूज़ करेंगे। ड्रम किट हम लोग यूज़ करेंगे, sennheiser का बात करते हैं, ई सिक्स हंड्रेड सीरीज़ का एक ड्रम किट आता है सेवन microphone के साथ, वो बहुत बढ़िया है। अच्छा, सेकंड हम लोग आ जाते हैं कि वायरलेस microphone में। देखिए वायरलेस microphone में sennheiser के आगे अभी कोई है नहीं। आप हंड्रेड सीरीज़ यूज़ कर सकते हैं और फाइव हंड्रेड, थ्री हंड्रेड भी कर सकते हैं, लेकिन हंड्रेड सीरीज़ में अगर आप जी नाइन, जी फोर सीरीज़ में नाइन फोर फाइव अगर यूज़ कर रहे हैं तो मेरे ख्याल से आपको थ्री हंड्रेड सीरीज़ यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। और अगर आपका बजट है तो फाइव हंड्रेड सीरीज़, फाइव हंड्रेड सीरीज़ के आगे अभी कोई microphone नहीं है फ़िलहाल। अभी हम लोग चले जाते हैं mixer में। mixer में मेरा पर्सनल चॉइस आप लोग जानते हैं, always Yamaha, every time Yamaha, क्योंकि yamaha का प्रोसेसर और उसका जो गेन सेक्शन है आप लोग जानते हैं बहुत तगड़ा है। गेन सेक्शन तगड़ा होगा तो आपका microphone का जो भी इनपुट होगा, क्योंकि आप लोग जानते हैं हमारा कंडेंसर माइक नहीं चलता है, डायनामिक microphone चलता है। डायनामिक microphone के लिए आवाज़ को बढ़ाने के लिए आपको सबसे ज़्यादा अच्छा गेन सेक्शन चाहिए और yamaha का गेन सेक्शन बहुत तगड़ा है और उसके साथ प्रोसेसर भी। तो अगर आपका बजट है बत्तीस ले लीजिए, नहीं तो चौबीस ले लीजिए, ये दोनों कर सकते हैं। उसके नीचे अगर आते हैं तो हम लोग चले जाते हैं signature22 में। signature22 भी बड़े प्रोग्राम के लिए बढ़िया है और उससे भी बजट आपका कम है तो और एक mixer के बारे में आपको बताता हूँ, वो है स्टूडियो मास्टर का ओ आर बी, मॉडल नंबर है O R B one eight double two. इसका भी रिपोर्ट काफ़ी अच्छा है, गेन सेक्शन अच्छा है, लेकिन हाँ yamaha जैसा आपको नहीं मिलेगा, ये एकदम पक्का लिख के लो आप। अभी जानते हैं जैसे बड़ा mixer के साथ अपने को एक छोटा mixer भी चाहिए, तो छोटा mixer भी देख लेते हैं कौन सा है। छोटा mixer में मेरा चॉइस है yamaha का एम जी सिक्सटीन एक्स यू, बहुत बढ़िया mixer है। और आप जानते हैं yamaha कभी प्रोग्राम में आज तक किसी को धोखा नहीं दिया, वैल्यू फॉर मनी है। अच्छा, दूसरी बात, अगर yamaha का बजट नहीं है तो सिग्नेचर में जाइए। सिग्नेचर में एक मॉडल आता है ई एफ एक्स ट्वेल्व करके, उसमें आपको मेरे ख्याल से बारह चैनल मिल जाएगा, डायरेक्ट माइक इन है और उसका ई एफ एक्स बहुत तगड़ा है, एफ एक्स बहुत तगड़ा है, तो आप आराम से उसको यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट हम लोग आ जाते हैं वॉइस प्रोसेसर में, क्योंकि वॉइस प्रोसेसर चाहिए। अगर आपको ओ आर बी वगैरह यूज़ कर रहे हैं तो मेरे ख्याल से वॉइस प्रोसेसर यूज़ करना चाहिए, क्योंकि उसमें इफेक्ट्स इतना तगड़ा नहीं मिलेगा। तो एलेसिस का एक मिडिवा फोर करके आता है, बहुत बढ़िया ये है प्रोसेसर है वोकल के लिए, सब के लिए। उसके बाद आ जाते हैं हम लोग equlizer पे। equlizer जानते हैं, विदाउट equlizer आपको सब ऊपर नहीं चलाना है, नहीं तो मिड आएगा, आपको प्रॉब्लम होगा। तो equlizer देख लेते हैं। equlizer होता है डी बी एस का two three one S, S मतलब सिल्वर है और कुछ नहीं है। तो ये डी बी एस का टू थ्री वन काफ़ी सालों से चल रहा है, काफ़ी अच्छा क्रॉसओवर है। और अगर थोड़ा सा बजट में नीचे आना चाहते हैं तो behringer कंपनी का एक मॉडल है F B Q three one zero two H D, ये भी काफ़ी अच्छा है। नेक्स्ट आ जाते हैं क्रॉसओवर में। सॉरी मैं इक्यू का इक्यू का बात कर रहा था, अभी आ जाता है हम लोग क्रॉसओवर में। क्रॉसओवर में देखिए behringer का सुपर एक्स प्रो करके एक आता है, थोड़ा सा महंगा है behringer के हिसाब से, लेकिन बहुत अच्छा क्रॉसओवर है। उसके बाद आ जाता है, मैं तो इसको पहले रखूँगा, डी बी एस का टू थ्री फोर एक्स एस। ये क्रॉसओवर आप ज़रूर यूज़ कीजिए, क्योंकि ये दो क्रॉसओवर मार्केट में आज के तारीख में बेस्ट क्रॉसओवर है। अभी एम्प का बात कर लेते हैं। एम्प देखिए, मेरा हिसाब से अगर आपको यूज़ करना है आज के तारीख में सब डिजिटल हो रहा है और एम्पली लाइन एरे भी सब आ रहा है, ये सबको अगर जस्टिफाई करना है तो आपको क्लास डी एम्पलीफायर लगाना पड़ेगा। जैसे मैं आपको हमेशा बताता हूँ, क्लास डी एम्पलीफायर तीन ही कंपनी बनाता है। एक होगा क्यू एस सी, सेकंड हो गया क्राउन, थर्ड हो गया बेटा थ्री। देखिए क्यू एस सी और बेटा थ्री मैं एक साथ रखता हूँ। क्यू एस सी भी बहुत अच्छा एम्पलीफायर है, लेकिन परफॉर्मेंस के बाद, उसके बाद आफ्टर सेल सर्विस और प्राइसिंग, ये तीनों चीज़ को अगर आप मुद्दे में मतलब नज़र में रखते हैं, कंसिडर करते हैं, तो बेस्ट आज के तारीख में बेटा थ्री है। बेटा थ्री के लिए इसीलिए मैं इतना ज़्यादा गला फाड़ता हूँ। और आप लोग जो भी भाई लोग यूज़ करते हैं, आप लोग अभी तक जान गए होंगे कि बेटा थ्री का क्या परफॉर्मेंस है। तो मोटा मोटी मैं microphone से लेके एम्पलीफायर तक आप लोगों को बता दिया विथ मॉडल नंबर। प्राइस नहीं बता रहा हूँ क्योंकि ये प्राइस वेरिएबल होता रहता है, इसके लिए मैं प्राइस के बारे में नहीं बता रहा हूँ। तो मोटा मोटी ये मेरा setup था, ड्रीम setup था। अभी आने वाला वीडियो में हम लोग स्पीकर के बारे में बात करेंगे, तो हमारा setup जो है कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए इसी नोट के ऊपर आज का वीडियो ख़त्म करते हैं और मिलते हैं अगला वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखिएगा।